हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे आपके पर्सन की, आपके पार्टनर की करंट इमोशंस और फीलिंग्स। चाहे आपका पार्टनर मेल है, फीमेल है, दोनों के लिए रीडिंग है। आप देख सकते हैं लव या रिलेशनशिप में आप अगर हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में अगर आप हैं तो ये रीडिंग आपके लिए है। आपको क्या करना है, आपके पार्टनर को याद करना है। पार्टनर के साथ बिताए हुए लम्हे या मेमोरीज आपको याद करने हैं, उनका चेहरा याद करना है, उनका नाम लेते रहना है और फ्लेम पे फोकस करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो आपके साथ रेजोनेट कर सके। तो चलिए जल्दी से कैंडल को लाइट करते हैं और रिंग को स्टार्ट करते हैं। फ्लेम पे फोकस करना है आपको और पार्टनर को याद करना है। एंजल्स और डिवाइन यूनिवर्स प्लीज़ गाइड कीजिए। जानते हैं current feelings आपके पार्टनर की आज क्या है। कलेक्टिव लेवल पे ऐसा लग रहा है कि आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन जल्द ही ख़त्म होने वाला है। बहुत स्लो है मूवमेंट आप दोनों की एक दूसरे की तरफ। रीयूनियन की वाइब्स हैं, क्लेम कीजिए इस रीडिंग को। आपके पार्टनर एक एक लम्हा बहुत मुश्किल से गुजार रहे हैं। शायद इनको आपने घड़ी या वॉच गिफ्ट की है किसी, अ, बहुत ही मेमोरेबल फंक्शन में या किसी भी इवेंट में या बर्थडे पे ऐसा कुछ गिफ्ट दिया आपने इनको घड़ी, तो घड़ी देख के उनको बहुत याद आती है आपकी। यहाँ पे वॉच का सिंबल बना हुआ है, तो ऐसा लग रहा है आपने घड़ी इनको गिफ्ट की है और वो इनको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। ये घड़ी को किसी को हाथ लगाने नहीं देते, इतनी इनको इम्पोर्टेंट है जो आपने घड़ी इनको दी है। ये रीडिंग दोनों के लिए है, मेल और फीमेल के लिए।
ऐसा लग रहा है कि अगर आपकी मेल है पार्टनर तो ये बहुत ज़्यादा हाइटेड है और इनको बियर्ड है, बियर्ड और लुक है इनका। और अगर आपकी पार्टनर फीमेल है तो ये सलवार कमीज़ पहनती है और इनको झुमका पहनने का बहुत शौक है या आपको झुमके बहुत ज़्यादा पसंद है, ऐसा यहाँ पे दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर झुमके का शेप दिखाई दे रहा है। तो शायद आपको झुमके कलेक्शन करने का शौक हो सकता है या आपके पार्टनर को, अगर आप मेल है तो, या आपके पार्टनर ने आपको झुमके गिफ्ट किए हो। अभी इस वक्त आपके पार्टनर को इमोशनल सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ये टूट चुके हैं अंदर से, बाहर से इनकी जो हंसी है वो रियल हंसी नहीं है, नकली हंसी है। ये हंसना तो नहीं चाहते हैं, लेकिन मजबूरी में इनको जब कोई जोक होता है या जो ऑफिस में काम करते हैं वहाँ पे एक फेक स्माइल के साथ ये रहते हैं। They are just carrying a fake smile but they are very unhappy from the bottom of their heart, क्योंकि इनका हैप्पीनेस तो आप है। यहाँ पे एक सर्कल भी फॉर्म हुआ है, हार्ट शेप भी दिखाई दे रहा है। इसका मतलब दोनों दिल में बहुत ज़्यादा प्यार है। और सर्कल का मतलब होता है कि जो आपका सेपरेशन था वो ख़त्म होने वाला है और कंप्लीट होने वाली है सेपरेशन की साइकिल। यहाँ पे सर्कल का मतलब ये भी होता है कि रिंग का मतलब होता है, रिंग यानी कि अंगूठी जो पार्टनर आपको दे सकते हैं, आपके पहना सकते हैं एक प्यार की निशानी समझ के, और कमिटमेंट भी दे सकते हैं मैरिज के लिए जिसका आपने बेसब्री से इंतज़ार किया है। यहाँ पे ये गाना बहुत सुनाई दे रहा है, ये गाने की वाइब्स आज है, बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम। दोनों तरफ से आग उतनी लगी हुई है, दोनों तरफ से प्यार उतना ही है। आपके पार्टनर ज़्यादा डर रहे हैं, इनको एक फियर है, ये इमोशनल तो है ही, साथ ही साथ इनको फियर भी है आपको खोने का। ऐसा लगता है कि कहीं वक्त ज़्यादा ना हो जाए कि आप हमेशा के लिए आपको ये खो दें।
किसी भी हाल में आपको पाना चाहते हैं, हमेशा हमेशा के लिए अपने साथ रखना चाहते हैं। आपको इनका साथ ज़रूर मिलेगा। आपका साथ भी इनको बहुत ज़रूरी है इस वक्त, क्योंकि इनकी जो लाइफ में अभी गैप है उसको आप ही भर सकते हैं। आपके पार्टनर ने अभी इस वक्त फोकस किया है फाइनेंसेस पर। शायद इनको आपने ही कहा होगा कि अगर लाइफ में हमको सेटल होना है तो फाइनेंसेस बहुत इम्पोर्टेंट है। तो पहले ये बहुत सोशल मीडिया पे टाइम स्पेंड करते हैं, अभी नहीं करते हैं। अभी इनका फोकस है कि बैंक बैलेंस बनाया जाए, फाइनेंशियल मतलब सेटलमेंट हो जाए, मतलब फाइनेंसेस इतने हो अपने पास कि दोनों खुश रह सके। इस तरीके की वाइब्स हैं आज कि आप आपके पार्टनर का फोकस ज़्यादा करके फाइनेंसेस के ऊपर है, स्टेबिलिटी के ऊपर है। ये अच्छी बात है क्योंकि फ्यूचर फ्यूचर अगर आप एक बेहतरीन चाहते हैं तो फाइनेंसेस होने बहुत ज़रूरी है। आपके पार्टनर ये भी है बहुत ज़्यादा कंफ्यूज इस तरीके से है कि इनको ये चाहते हैं कि एक ब्रेक ले लें, ये सभी सिचुएशन, सभी टेंशन, सब डिप्रेशन, एंजाइटी, ये सब सिचुएशन में एक ब्रेक लेना चाहते हैं। आपके साथ कहीं पर घूमना जाना चाहते हैं, घूमने जाना चाहते हैं या चाहती है। शायद इन्होंने कुछ प्लान भी किया हो, सरप्राइज़ भी आपको दे सकता है, दे सकती है, कहीं पर टिकट्स बुक करके कि कहाँ पर कहीं पर आपको जाना है, ऐसे भी अचानक से आपको खुशी मिल सकती है कि आप अपने पार्टनर के साथ कहीं पर घूमने जाएं और आप भी सोच में पड़ जाएंगे कि ये कैसे हो सकता है, अचानक कैसे हो गया, ये मैजिक कैसे हो गया। तो मैजिशियन है ये, कुछ भी हो सकता है, बाजी कभी भी पलट सकती है। जो इम्पॉसिबल है वो पॉसिबल हो सकता है अगर यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर है तो। तो बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स है आपके पार्टनर की तरफ से। अगर आप नो कांटेक्ट सिचुएशन में, में है, अगर आप नो कांटेक्ट सिचुएशन में भी है तो भी ये आपको भूले नहीं है, इनके दिल के करीब आप ही हो। आज के रीडिंग में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.